Hello friends, एक बार फिर से स्वागत है आपका आज की एक और gold analysis video में। तो आज हमें गोल्ड में क्या सेटअप दिख रहा है, आज हम गोल्ड में कहां सपोर्ट रेसिस्टेंस मार्क कर सकते हैं, किस तरीके से एक सिंपल सा टेक्निकल एनालाइज कर सकते हैं, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा कल के दिन प्रीवियस डे किस तरीके से गोल्ड में एनालाइज किया था और मार्केट ने किस तरीके से ट्रेड किया। दोस्तों कल का जो हमारा सेटअप था ना, काफी सिंपल सा और इजी सा सेटअप था, काफी परफेक्ट मार्केट ने रिस्पेक्ट किया। कैसे एनालाइज किया था, सबसे पहले तो हमने एक ट्रेंड लाइन को मार किया था। ध्यान से देखो, ये हमारा कल के दिन का एनालाइज जो हमने ट्रेंड लाइन को मार किया था। ये मैं क्यों दिखा रहा हूं, ताकि आपका थोड़ा रिवाइज हो जाए, आपको इस टाइप का सेटअप देखने को मिले तो आप खुद से एनालाइज कर पाए। ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा, ये ट्रेंड लाइन हमने इसलिए मार किया था क्योंकि प्रीवियस टाइम मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन को सपोर्ट लिया था, सपोर्ट लिया था। ठीक है, तो आगे के लिए इसी ट्रेंड लाइन को एक्सटेंड कर दिया। अब इसी के साथ साथ यहाँ पे कंफर्मेशन लेने के लिए हमने एक रेसिस्टेंस एरिया मार किया था। कौन सा रेसिस्टेंस एरिया था फ्रेंड्स, ये था हमारा एक रेसिस्टेंस एरिया। अब ये रेसिस्टेंस इसलिए मार किया था कि इसको भी मार्केट ने प्रीवियस टाइम रेसिस्टेंस लिया, फॉल किया, रेसिस्टेंस लिया, मल्टीपल टाइम इस एरिया को रिस्पेक्ट किया था, रेसिस्टेंस लिया था। जैसे कि आप यहाँ पे देख पाएंगे, जब मार्केट इस लेवल के आसपास रेसिस्टेंस लेने के बाद यहां से रिजेक्शन कर रहा था, फॉल कर रहा था, उसी टाइम पे हमने देखा मार्केट एक असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बना रहा है, जिसका रेंज यहां पे नैरो होता हुआ नजर आ रहा है, छोटा होता हुआ नजर आ रहा है। तो अब यहां से हो सकता है इस ट्रेंड लाइन का ब्रेक डाउन करे। अगर इस ट्रेंड लाइन का ब्रेक डाउन करता है और रिटेस्ट करता है तो फिर यहां से डाउनफॉल भी कर सकता है। कहां तक डाउनफॉल कर सकता है, उसके लिए यहां से हमने एक सपोर्ट मार्क किया था। कौन सा सपोर्ट लेवल था, चलो मार्क करके दिखाता हूं। ये था हमारा सपोर्ट एरिया। ये सपोर्ट हमने इसलिए मार्क किया था क्योंकि प्रीवियस टाइम मार्केट ने इस लेवल को काफी अच्छे से सपोर्ट लिया था। ध्यान से देखो, ये देखो हमारी ट्रेंड लाइन का वेव का सपोर्ट था, ये सपोर्ट था, और एक्यूरेट मार्केट ने जैसे ही ब्रेकडाउन के बाद रिटेस्ट किया, मार्केट ने फॉल किया। कहां तक, हमारे सपोर्ट लेवल तक। और देखो सपोर्ट लेने के बाद मार्केट ने अगेन हमारी ट्रेंड लाइन को रिटेस्ट किया, रिटेस्ट किया और इसके बाद फिर से यहां से फॉल कर दिया। कहां तक, हमारे सपोर्ट लेवल तक। जो नेक्स्ट सपोर्ट था ना हमारा, कौन सा सपोर्ट था, ये वाला। ठीक है, देखो इसी लेवल का मार्केट ने सपोर्ट लिया, फिर यहीं से मार्केट ने बुलिशनेस शो किया। तो कल के दिन का जो हमारा एनालाइज था ना, कितना इजी एनालाइज था, I hope आपने भी किया होगा। कल जो यहाँ से हमने एनालाइज किया था, इस इमेज को आपके साथ मैंने टेलीग्राम चैनल पर भी शेयर किया था। देखो ये यहाँ पे जब हमें एक असेंडिंग ट्राइंगल पैटर्न यहाँ पे दिखाई दे रहा था, इस पैटर्न को मार्केट रेसिस्टेंस ले रहा था, उसी टाइम पे मैंने आपके साथ यहाँ से रेसिस्टेंस लेने के बाद फॉल कर रहा था, तो टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दिया था कि ये हमारा ट्रेंड लाइन को अगर ब्रेक डाउन करता है तो डाउनफॉल कर सकता है, अगर इस लेवल को ब्रेकआउट करता है फिर ये हमारा एक रेसिस्टेंस निकल के आ जाता है, ठीक है। ये एक रेसिस्टेंस एरिया अगर इसको ब्रेक करता है तो, बाकी इसका ब्रेक नहीं हुआ, हमारे ट्रेंड लाइन का ब्रेक हुआ और जो सपोर्ट मार्क किया था मार्केट ने इस लेवल को काफी अच्छा रिस्पेक्ट किया। जो भी हमारा डेली बेसिस का एनालिसिस होता है, जो भी हम सिंपल सपोर्ट रेसिस्टेंस मार्क करते हैं, आपके साथ डेली टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देते हैं ताकि आप भी इस तरीके से अपना perfect support and resistance areas mark कर पाए। ये देखिए कल का हमारा ये बिफोर एंड आफ्टर टाइम का ये मैंने आपके साथ शेयर किया था। तो अगर आप भी इस तरीके से perfect support resistance trend line parallel channel को मार्क करना सीखना चाहते हैं तो आपके लिए हमने अभी कोर्स लॉन्च किया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं सीखने के लिए, अगर आप भी इस तरीके से अपना परफेक्ट एनालाइज करना सीखना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा ईमेल आईडी मिल जाएगा, आप हमें ईमेल पर कॉन्टेक्ट करिएगा, मैं आपको कोर्स का डिटेल सेंड करता हूं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप हमें मेल कर सकते हैं। चलिए अब हम समझते हैं आज हमें एक घंटे के टाइम फ्रेम में क्या सेटअप दिख रहा है और किस तरीके से आज हम गोल्ड में एक सिंपल सा एनालाइज कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे मुझे एक सपोर्ट एरिया दिखाई दे रहा है। कौन सा सपोर्ट है? देखो ये वाला सपोर्ट जो मैंने मार्क किया है, मार्केट ने इस लेवल को बहुत अच्छे से सपोर्ट लिया है। यहाँ पे देखो सपोर्ट लिया, यहीं से बुलिशनेस शो किया है। प्रीवियस टाइम भी मार्केट ने इस लेवल को सपोर्ट लिया है, तो ये हो जाएगा हमारा एक सपोर्ट एरिया। अब इसी के साथ साथ यहाँ पे हमें एक और ट्रेंड लाइन यहाँ पे मार्क करना है। मैं आपको यहाँ पे ट्रेंड लाइन को मार्क करके दिखाना चाहूंगा। जो ट्रेंड लाइन यहाँ पे हमने मार्क किया है, इस ट्रेंड लाइन को भी मार्केट ने मल्टीपल टाइम रेसिस्टेंस लिया है, रेसिस्टेंस लिया, रेसिस्टेंस लिया और अभी देखो रेसिस्टेंस लेने के बाद यहाँ पे एक हैमर कैंडल बनाया और देखो यहाँ से एक बेरिश कैंडल यहाँ पे बनाया है, राइट। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो क्या दिखाई देगा आपको, एक ट्राइएंगल पैटर्न जिसके अंदर मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है। सो यहाँ पे हमें एक डिसेंडिंग ट्राइएंगल पैटर्न जैसा दिखाई दे रहा है। तो इस पैटर्न के अंदर अभी गोल्ड ट्रेड कर रहा है। अब हो सकता है मैं भी अगर इस पैटर्न का ब्रेकआउट करे तो कहां तक जा सकता है मार्केट, उसके लिए कौन सा रेसिस्टेंस यहाँ पे हो सकता है। तो रेसिस्टेंस के लिए फ्रेंड्स ये वाला जो एरिया है काफी अच्छा सा दिखाई दे रहा है, काफी अच्छा रेसिस्टेंस है ये, क्योंकि प्रीवियस टाइम मार्केट ने इस एरिया को जो हमने रेसिस्टेंस मार्क किया है, इस एरिया को बहुत अच्छे से रिस्पेक्ट किया है, ठीक है। रेसिस्टेंस लिया, रेसिस्टेंस लिया, अगेन रेसिस्टेंस लिया। देखो अगेन अगर इसका ब्रेकआउट करता है ना, ये एक रेसिस्टेंस है। अगर इस रेसिस्टेंस का ब्रेकआउट होता है, ठीक है, तो फिर हो सकता है हमें एक अपमूव देखने को मिले। कौन सा रेसिस्टेंस एरिया है, लेवल की बात करें 2048.012 एंड 2045.277 का ये एक रेसिस्टेंस एरिया हमें दिखाई दे रहा है। चलो अब इसके साथ में यहां से देख लेते हैं सपोर्ट एरिया। ये जो हमने सपोर्ट मार्क किया इसका लेवल क्या है। सपोर्ट लेवल की बात करें 2037.392 एंड 2034.657 का ये हमें एक सपोर्ट एरिया दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या दिखाई दिया, मार्केट एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है, रेजिस्टेंस ले रहा है, सपोर्ट ले रहा है, रेजिस्टेंस ले रहा है, सपोर्ट ले रहा है। और अभी देखो हमारी ट्रेंड लाइन का यहाँ से रेजिस्टेंस लिया, हो सकता है यहाँ से फॉल वगैरह करता हुआ हमें देखने को मिले और यहाँ से सपोर्ट लेने के बाद हो सकता है फिर नया हाई लगाए। क्यों?
क्योंकि अभी भी मार्केट का एक अप ट्रेंड है, प्रीवियस मार्केट का जो लो है अभी ब्रेक नहीं हुआ है। ये देखो जो रेसिस्टेंस हमने मार्क किया है ये अभी ब्रेक नहीं हुआ है, तो अभी भी मार्केट का एक अप ट्रेंड चल रहा है, गोल्ड का अप ट्रेंड चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ब्रेकआउट करता है, यहाँ से हो सकता है सपोर्ट लेने के बाद ब्रेकआउट करे या फिर डायरेक्टली ब्रेकआउट करे, तो यहाँ से हमें एक अप मूव भी देखने को मिल सकता है। अगर इस सपोर्ट को ब्रेक डाउन करता है तो फिर यहाँ से डाउनफॉल भी कर सकता है। क्यों डाउनफॉल कर सकता है मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूंगा। देखो यहाँ पे अगर आप एक पैरेलल चैनल को मार्क करेंगे आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखो मार्केट इस चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है, यहाँ से रेसिस्टेंस लिया, सपोर्ट लिया, रेसिस्टेंस लिया, सपोर्ट लिया। किसका सपोर्ट लिया? पैरेलल चैनल का। देखो अगेन रेसिस्टेंस लिया पैरेलल चैनल का, तो यहाँ से हो सकता है मिडिल लाइन तक तो मार्केट फॉल कर ही सकता है। अगर इसको भी ब्रेक डाउन किया तो फिर ये वाला है हमारा पैरेलल चैनल का सपोर्ट एरिया, ठीक है। तो ऐसा करके यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे मार्केट इस लेवल को रिस्पेक्ट क्यों कर रहा है, यहीं से मार्केट फॉल क्यों कर रहा है, इसके पीछे का रीजन मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। देखो सिंपल सा हमें क्या करना है, ये वाला हाई दिखाई दे रहा हमें एंड ये वाला लो दिखाई दे रहा है, तो हमें क्या करना है, हाई टू लो फीबो को मार करना है। मैं ये हाई से पकड़ता हूँ एंड लो तक फीबो को मार कर देता हूँ। दोस्तों हाई टू लो जैसे ही हम फीबो को मार करेंगे तो आपको यहाँ पे अच्छे से देखने को मिलेगा, यहाँ पे 0.5% का लेवल एंड 0.618% का लेवल दोनों ही हमारे रेसिस्टेंस लाइन के आसपास आ रहे हैं। जैसे कि आपने देखा होगा मार्केट मैक्सिमम टाइम इस लेवल को रिस्पेक्ट करता है, हम जब भी इसको मार करते हैं तो प्रोबेबिलिटी कि भाई यहाँ से रेसिस्टेंस लेने के बाद हमारे सपोर्ट तक, जो सपोर्ट एरिया यहाँ पे मार्क किया है हमने, इस सपोर्ट एरिया तक सपोर्ट लेने आए, इसके बाद यहाँ से हो सकता है एक अप मूव देखने को मिले। अगर इस सपोर्ट को ब्रेक डाउन करता है तो फिर यहाँ से डाउनफॉल भी कर सकता है इस लेवल तक, ठीक है, इस एरिया तक। तो ऐसा करके आज के दिन हमें गोल्ड में काफी अच्छा सा सिंपल सा सेटअप दिखाई दे रहा है एक घंटे के टाइम फ्रेम में। तो आप भी इस तरीके से आज एक एनालाइज जरूर करिएगा ट्रेडर्स, और उम्मीद करता हूं आज का ये एनालाइज आपको पसंद आया होगा, थोड़ा बहुत आपको समझ में आया होगा आज हम गोल्ड में किस तरीके से कहां सपोर्ट और रेसिस्टेंस एरिया मार कर सकते हैं। वीडियो आपको पसंद आई, एनालाइज पसंद आया, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को हिट करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरीके का एक सिंपल सा एनालिसिस वीडियो डेली लेके आता रहता हूं। अगर आप भी सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नई वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।